किसी गाउं में एक साधू रहा करता था बहे जब भी नासता था तभी बारिश होती थी इसलिए जब भी गाउं के लोगों को बारिश की जरूरत होती तब बहे लोग साधू के पास जाते और उनसे अनुरोद करते कि बहे नाचें और जब बहे नाचने लगते तो बारिश ज लड़के ने नाचना शुरू किया पहले लड़के ने नाचना शुरू किया आदा घंटा भी देगा फिर पहला लड़का थक कर बैठ गया पर बादल नहीं दिखे कुछ देर बाद दूसरे लड़के ने नाचना शुरू किया और एक घंटे बीटते बीटते वो भी थक कर बैठ गया बाकी दोनों लड़कों ने भी ऐसा ही किया पर बारिश नहीं हुई अब साधू की बारी थी उसने नाचना शुरू किया एक घंटा बीट गया पर बारिश नहीं हुई साधू फिर भी नहीं रुका बह नास्ता ही रहा नाश्ते नाश्ते दो घंटे बीट गये पर बारिश नहीं हुई चार घंटे बीट गये पर बारिश का नामों निशान न था लेकिन साधू तो र लड़के दंग रह गए और तुरंत साधु से छमा मांगी फिर चारों लड़कों ने साधु से पूछा बाबा भना ऐसा क्यों कि हमारे नाचने से बारिश नहीं हुई और आपके नाचने से बारिश हो गई साधु ने उत्तर दिया जब मैं नासता हूं तो दो बातों का ध्य सफलता पाने वाले में भी यही गड़ दमान होता है वे जिस काम को भी करते हैं उसमें उन्हें सफल होने का पूरा भरोशा होता है और वह तब तक उस काम को करते हैं जब तक की बोस में सफल ना हो जाए इसलिए अगर हमें सफलता हासिल करनी है तो इस साधु की तरह ही आपको आज की सांदार वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर करें साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूल अपना कीमती समय हमें देने के लिए आपका धन्यवाद